So hello friends, welcome so hello guys, welcome back to this video. कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ allahabad university के हॉस्टल के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि allahabad university me kitne hostels हैं एंड RESERVATION क्या है, FEES स्ट्रक्चर क्या है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या डिस्टेंस काउंट होता है या फिर नहीं काउंट होता है यूनिवर्सिटी से, रेंट कितना होता है, इलेक्ट्रिक चार्ज कितना होता है, फैसिलिटी क्या है एंड साथ साथ CUT OFF कितनी जाती है, एडमिशन कब होता है। तो इन सभी मुद्दों पर आज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हो सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर भी कर दीजिए। देखो, आगे बढ़ने से पहले मैं बता देता हूँ कि ये जितने भी मैं चीज़ बता रहा हूँ ये ऑफिशियल हैं, आपको कहाँ से मिलेंगे मैं ये भी बता देता हूँ। आप allahabad university के वेबसाइट पर जाकर हॉस्टल बुक करके एक पीडीएफ मिलेगी, वो डाउनलोड करके देख सकते हो। अगर आप मेरी वीडियोस देखना चाहते हो तो डेफिनेटली देख लो, मैं आपको अच्छे से बताने वाला हूँ कि एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगा, RESERVATION कितना है, सब कुछ के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग हॉस्टल के ऊपर वीडियो बनाते हैं बट वो आधी अधूरी डिटेल्स देकर चले जाते हैं, जैसे कि FEES कितनी है ये बता देंगे बस, उसके बाद उसके अलावा कुछ नहीं बताएंगे। बट आज के इस वीडियो में हम सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर होने वाली है, लास्ट तक सभी लोग ज़रूर देखिएगा। एंड इसकी पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, साथ ही हॉस्टल बुक की भी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हॉस्टल बुक में आपको सभी डिटेल्स हैं कि अटेंडेंस कितनी चाहिए, mess की फैसिलिटी क्या है एंड स्पोर्ट है कि नहीं है, क्या कुछ है, सब कुछ आपको वहाँ पर भैया मिल जाएगा हॉस्टल बुक में, तो वो जाकर देख लीजिए। मैं यहाँ पर और केवल और केवल इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, केवल एक चीज़ मिसिंग रहेगी मेरी वीडियो में, मैं वो बता देता हूँ, SEAT कि allahabad university में SEAT कितनी है हॉस्टल की, ये इस वीडियो में मिसिंग है, तो अपने टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। वैसे भी मेरे पास काफ़ी ज़्यादा CUT OFFS हैं allahabad university hostel की, चाहे वो ug हो या फिर पीजी हो, तो मैं कुछ तो यहाँ पर दिखा दूंगा, जैसे बी एल एल बी का है एंड एल एल बी का है, एम बी ए एम सी ए का है, तो इन सब का तो मैं दिखा दूंगा, बट जिस भी और कोर्स का नहीं दिखा पाऊँगा वो मैं अपने टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। तो चलो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं RESERVATION से, ठीक है। बाद में आएंगे एप्लीकेशन फॉर्म कब भरा जाएगा कब नहीं, वो तो हम डिस्कस करेंगे ही करेंगे। RESERVATION से सबसे पहले शुरुआत करते हैं। तो देखो, RESERVATION की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो फर्स्ट पॉइंट है university of allahabad hostel book की, तो यहाँ पर बताया गया है कि जो मैक्सिमम 15% SEAT है वो रिजर्व रहेगी फॉर शेड्यूल कास्ट यानी कि एससी के लिए, एंड 7.5% फॉर एससी कैंडिडेट, सॉरी एसटी कैंडिडेट्स। तो 15% एससी कैंडिडेट्स के लिए एंड 7.5% जो आप लोगों का रहेगा वो एसटी कैंडिडेट्स के लिए रहेगा। तो इसमें और कुछ बताया गया, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि in case the quota of schedule tribe is not filled up, मतलब कि अगर एसटी कैंडिडेट का जो RESERVATION है वो जैसे सात दशमलव पाँच है, अगर सात दशमलव पाँच फिल हो गया है तो कोई बात नहीं है, अगर नहीं फिल हुआ है तो ये आगे बढ़ा दिया जाएगा टू एससी कास्ट। मतलब कि ये जो सात दशमलव पाँच परसेंट में से मान लीजिए अगर पाँच परसेंट फिल हो गया तो बचा कितना, टू पॉइंट फाइव परसेंट। तो two point five percent add कर दिया जाएगा किसमें, एससी में। तो एससी का कितना हो जाएगा, सत्रह दशमलव पाँच परसेंट। तो ये बता रहा है कि अगर एसटी का फिल नहीं होता है तो वो आगे बढ़ा दिया जाएगा एससी कैंडिडेट के लिए, लेकिन अगर एससी कैंडिडेट में भी नहीं फिल होता है तो वो ओबीसी में ना बढ़ाकर डायरेक्ट जनरल में बढ़ा दिया जाएगा, ना ही ईडब्ल्यूएस में, वो केवल और केवल जनरल में बढ़ा दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो RESERVATION कितना हो गया एससी कैंडिडेट का पंद्रह परसेंट, एसटी कैंडिडेट का सात दशमलव पाँच परसेंट, एंड बता दिया कि अगर नहीं फिल होगा तो क्या होगा, ठीक है। अब सेकेंड पॉइंट देखते हैं, a maximum of twenty seven percent seat will be reserved for the candidate of OBC category. मतलब कि सत्ताईस परसेंट जो SEAT है वो ओबीसी कैटेगरी के लिए आरक्षित की गई है। एंड थर्ड पॉइंट जो है वो यहाँ पर आपको बता रहा है कि maximum of three percent of available seat may be given to be physical to the physical handicap candidate. तो मतलब यहाँ पर आपको जो फिजिकल हैंडीकैप के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, जैसे कि दिव्यांग लोग हो गए तो उनके लिए तीन परसेंट की आरक्षण है। तो अगर आप सब जोड़ कर देखोगे तो तीस परसेंट ये हो गया टोटल, सत्ताईस तीन तीस एंड पंद्रह ये पैंतालीस, एंड पैंतालीस अगर सात की बात करें तो बावन दशमलव पाँच परसेंट। तो लगभग बावन दशमलव पाँच परसेंट आप लोगों की SEAT आरक्षित है। तो सैंतालीस दशमलव पाँच परसेंट SEAT आप सभी की, सैंतालीस दशमलव पाँच परसेंट SEAT जनरल के लिए बची हुई है, ठीक है। तो जनरल की जो CUT OFF बनती है, जो कुछ भी होता है वो कितने परसेंट में होता है, सैंतालीस दशमलव पाँच परसेंट में होता है। टोटल कितनी SEAT है इसकी कभी नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा या फिर मैं अपने टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम सभी लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की, ठीक है। तो इसके बाद भी अभी बात करेंगे CUT OFF के बारे में एंड FEES के बारे में, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत लोग बताते हैं FEES बहुत कम है, दो सौ चार सौ रुपये है, बट ऐसा है नहीं। FEES कितनी है मैं आगे बताने वाला हूँ। तो देखो एप्लीकेशन फॉर्म कब आता है इसका, तो एप्लीकेशन फॉर्म जो इसका आता है मैं ये पूरा नहीं पढ़ने वाला हूँ, मैं बता देता हूँ। जो एप्लीकेशन फॉर्म आपका आता है वो आपका जब allahabad university में एडमिशन हो जाएगा, जैसे आपका मान लीजिए अभी CUT OFF चल रहा है, अभी सब कुछ चल रहा है, तो एडमिशन जब हो जाएगा allahabad university में, उसके बाद मतलब सब कुछ प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी, उसके बाद आप लोगों की हॉस्टल के लिए CUT OFF जारी की जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि हॉस्टल की CUT OFF पहले ही जारी होगी या फिर काउंसलिंग के साथ ही होगी, ऐसा नहीं होगा। हॉस्टल की CUT OFF तभी जारी होगी जब आप allahabad university में एडमिशन ले लोगे। वही स्टूडेंट केवल और केवल अप्लाई कर सकते हैं हॉस्टल में जो कि allahabad university में ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं। जो स्टूडेंट अभी एडमिशन नहीं ले पाए हैं वो हॉस्टल के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे।
हॉस्टल की एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आएगी? तो हॉस्टल की एप्लीकेशन फॉर्म आएगी लगभग दिसंबर तक, एकदम लास्ट में आएगी जब सब कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस बार थोड़ा पहले सब कुछ प्रक्रिया चल रही है, तो हो सकता है अक्टूबर तक आ जाए या फिर नवंबर तक आ जाए, ठीक है, मतलब एकदम लास्ट में जाएगा, सब सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद। अब ये भी देख लेते हैं ना कि कौन नहीं अप्लाई कर पाएगा। जैसे अभी तो मैंने देखा कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है, जैसे कि जो एडमिशन ले चुका है वो अप्लाई कर सकते हैं। एंड कब अप्लाई करेंगे? लास्ट में करेंगे जब एडमिशन हो जाएगा तब। बट कौन नहीं कर सकता है? वो स्टूडेंट नहीं कर सकते हैं जो कि 25 किलोमीटर के अंदर आते हैं, किसके? allahabad university के क्षेत्र के, टेरिटोरियल लिमिट्स, मतलब allahabad university के क्षेत्र के 25 किलोमीटर के अंदर जो भी स्टूडेंट आते हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड क्या है कि अगर आप फेल हो गए हो या फिर ड्रॉप लिए हो allahabad university एग्जामिनेशन से, तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। और कौन नहीं अप्लाई कर सकते हैं? तो जो भी स्टूडेंट डिप्लोमा या सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किए हैं पार्ट टाइम कोर्स के लिए, वो हॉस्टल के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। मतलब diploma and certificate part time course अगर आप कर रहे हो तो उसके लिए भी आप हॉस्टल के लिए एलिजिबल नहीं हो। अब देख लेते हैं ड्यूरेशन की, कितने साल तक कोई एक हॉस्टल में रह सकता है। तो देखो यहाँ पर बहुत सारे मतलब टाइमलाइंस हैं, जैसे कि फर्स्ट है आठ साल तक रह सकता है कोई स्टूडेंट, पाँच साल तक रह सकता है, तीन साल तक रह सकता है, ठीक है। तो आठ साल तक कौन रह सकता है? जैसे कि अगर आप एलएलबी मतलब यूजी करो, उसके बाद एलएलबी एंड पीजी या फिर यूजी पीजी एलएलबी कोर्स कोई भी करो, एंड उसके बाद डॉक्टर इन फिलोसफी यानी कि पीएचडी कर लो, तो आप यहाँ पर आठ साल तक रह सकते हो। उसके बाद अगर आप पीजी फिर उसके बाद पीएचडी कर रहे हो तो पाँच साल के लिए रह सकते हो, एंड अगर आप केवल और केवल पीएचडी कर रहे हो तो तीन साल के लिए रह सकते हो, या फिर अदर कोई जैसे अगर आप केवल यूजी ही कर रहे हो तब भी आप तीन साल के लिए रह सकते हो, ठीक है। अब चैप्टर टू आ गया हॉस्टल बुक का, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इसके पहले तो RESERVATION ही देखा हम लोगों ने, एप्लीकेशन कब होगा एंड कितने साल के लिए होगा, आठ साल, पाँच साल, तीन साल। अब ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, FEES एंड रेंट कितना है। इसके बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन से हॉस्टल्स हैं, कितने हॉस्टल्स हैं For Girls for boys, and इसके बाद CUT OFF देखेंगे। तो देखो अगर हम बात करें FEES स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पर कुछ डाटा दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो कल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए आपको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे, गेम्स के लिए एक हज़ार रुपये, hostel maintenance and user charge के लिए आपको दो हज़ार रुपये, and the entire cost of electricity and water charge will be equally divided among the residents of hostel. However the initially electricity and water charge of Rs eight thousand for single room, अगर आप सिंगल रूम में रह रहे हो तो, एंड डबल रूम में रह रहे हो तो लगभग सात हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये क्या होगा, for a session to be charge at the time of admission. तो ये आप एक साल के लिए आपका पूरा है, ठीक है। तो आठ हज़ार ये हो गया आपका, आठ हज़ार ये मानकर चल सकते हो आप, एंड दो हज़ार ये, आठ दो दस हज़ार, एक ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार पाँच सौ, एंड कुछ रेंट भी पड़ता है, तो रेंट कितना होता है। एंड अगर हम बात करें एडमिशन फ़ीस की तो पाँच सौ रुपये एडमिशन फ़ीस, तो लगभग बारह हज़ार हो गया, ठीक है। तो ये आप अपना इतना पढ़ सकते हो कि समर चार्ज क्या हो गया, ये सब कुछ है, तो अलग और भी होते हैं, बट इंपॉर्टेंट आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अगर रेंट की बात करें तो मंथली रेंट जो आप लोगों की हो तीन सौ रुपये है for single room and double room के लिए दो सौ। तो अगर हम बात करें कितने महीने के लिए होता है तो लगभग दस महीने के लिए होता है, तो तीन हज़ार ये है, सॉरी तीन सौ ये है, गुणे अगर आप दस करोगे तो तीन हज़ार रुपये आपका रेंट हो गया। एंड अगर आप डबल रूम में रहते हो तो दो हज़ार रुपये, तो बारह हज़ार वो था, बारह और दो चौदह हज़ार, तो आपको लोगों का लगभग चौदह हज़ार रुपये हो जाएगा, मतलब तेरह हज़ार होगा अगर आप डबल रूम में रह रहे हो तो। एंड अगर आप सिंगल रूम में रह रहे हो तो आपका कितना होगा, पंद्रह हज़ार रुपये। तो सिंगल रूम वालों का पंद्रह हज़ार रुपये होगा एंड डबल रूम वालों का तेरह हज़ार रुपये एक साल के लिए होगा, ठीक है। तो आप देख लेना कि आपको कहाँ रहना है। वैसे भी बहुत ज़्यादा है नहीं मेरे ख्याल से तेरह हज़ार रुपये, क्योंकि अगर आप रूम लेकर रहोगे तो पाँच से छः हज़ार रुपये खर्च आप मानकर चल सकते हो। बट एक और चीज़ मैं बता देता हूँ मेस के बारे में, तो अगर आप मेस ले रहे हो तो लगभग उसका दो से तीन हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा मानकर चल सकते हो। तो दो हज़ार रुपये मतलब पच्चीस सौ के आसपास है, तो आपका पच्चीस सौ रुपये लगभग मेस का हो जाएगा एक महीने का, ठीक है। ये महीने का होता है, मतलब मेस का ही सबसे ज़्यादा पड़ता है। अब बात कर लेते हैं भैया, अब देखो आप कब पेमेंट करोगे, तो आप जैसे ही एडमिशन लोगे उसके साथ ही आप लोगों को सारी की सारी FEES पेमेंट करनी पड़ेगी। यहाँ पर देख सकते हो when to पे, तो जब आप एडमिशन लोगे सेशन में तभी आप लोगों को पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब देख लेते हैं हॉस्टल कितने हैं। देखो यहाँ पर आप सभी को दिखाई दे रहा होगा list of hostel for boys for girls. तो हॉस्टल फॉर बॉयज़ के लिए आठ हॉस्टल हैं, गर्ल्स के लिए छः हॉस्टल है। कौन कौन से हैं? तो फर्स्ट है doctor Amarnath Jha hostel, second है डायमंड जुबली हॉस्टल, थर्ड है sir Ganganath Jha hostel and fourth है sir P C Banerjee hostel and fifth है सुंदरलाल हॉस्टल एंड सिक्स्थ है doctor T C hostel and seventh है doctor Radha Krishna hostel and eight है शताब्दी हॉस्टल बॉयज़ हॉस्टल, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गर्ल्स के लिए Sarojini Naidu and Priyadarshini, Kalpana Chawla and Shatabdi girls hostel and Mahadevi Verma and hall of residence girls hostel. तो यहाँ पर अगर बात करें कि हॉल ऑफ रेजिडेंस किसके लिए है, तो ये है फॉरेन गर्ल्स स्टूडेंट के लिए, जो कि मतलब इंटरनेशनल स्टूडेंट है उनके लिए, ठीक है। तो अभी यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए। अगर आपको क्लियर नहीं हो तो एक बार फिर से आप अच्छे से वीडियो को देख लीजिए। सभी के सभी मैं पीडीएफ अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। अब बात कर लेते हैं CUT OFF के बारे में कि CUT OFF कितनी जाएगी। तो देखो एलएलबी बॉयज़ की CUT OFF है, वैसे CUT OFF रिलीज नहीं होती है, मैं एक चीज़ बता दूं, पीजी की तो नहीं होती है, यूजी की तो कभी-कभी हो भी जाती है जैसे साइट पर, बट पीजी की आपको वहाँ पर ही आप जाकर, जैसे आप हॉस्टल में आपका एडमिशन हो जाएगा allahabad university में, तो वहीं जाकर उसके ऑफिस के सामने ही लिस्ट जारी की जाती है, तो वहीं आपका CUT OFF दिखाया जाता है, ठीक है, हॉस्टल का। बट फिर भी एलएलबी का अगर हम बात करें तो अनरिजर्व की लगभग 202 यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा पुराना CUT OFF है, तो इस बार आप मानकर चलिए 215-20 के आसपास जाएगा, मतलब 15-20 नहीं जाएगा, 10 के आसपास जाएगा, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हो कितना जा रहा है CUT OFF. ओबीसी के लिए 188 दिखा रहा है, बट 200 के आसपास आप मानकर चलिए, तो इसके आसपास आप लोगों की CUT OFF रहने वाली है। गर्ल्स के लिए देख सकते हो, कुछ साल पहले ये यहाँ पर कुछ नहीं था, केवल ऑल कैंडिडेट था, क्योंकि गर्ल्स के लिए लगभग लगभग सभी के लिए होता था, बट अब से CUT OFF जाने लगा है क्योंकि गर्ल्स में भी कंपटीशन बढ़ गया है, तो 200 के आसपास उनका भी CUT OFF जाने वाला है एंड ओबीसी का 190 के आसपास CUT OFF जाने वाला है, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर CUT OFF है, इसलिए मैं CUT OFF नहीं बताता हूँ क्योंकि ऑफिशियल रिलीज नहीं होती है। ये ऑफिशियल CUT OFF है फॉर पीजी, यहाँ पर आप देख सकते हो, अभी पता चलेगा। एमबीए की अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी के लिए पीजीएटी में 260 नंबर की यहाँ पर भैया गई थी CUT OFF, एंड केवल और केवल एक स्टूडेंट का हुआ था, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, श्रद्धा सिंह का। एंड किस में हुआ है, Mahadevi Verma girls degree college में, ठीक है। एंड एमसीए का गया है, यहाँ पर आप देख सकते हो एससी कैटेगरी का 100, एससी कैटेगरी का है, आप ध्यान रखना, इनका भी Mahadevi Verma girls degree college में, सॉरी गर्ल्स हॉस्टल में, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं बी एल एल बी वालों का। ये ऑफिशियल है, यहाँ पर आप देख सकते हो कब आई थी, 21 नवंबर 2023 को। जैसा कि मैंने बताया था नवंबर दिसंबर में ही आपके आसपास, उसी के आसपास CUT OFF आती है, तो वही आया था। बी एल एल बी की अगर हम बात करें यहाँ पर तो 546 CUT OFF गई है भाई, ठीक है। ये सी यू टी यू जी के थ्रू जब हुआ है तब का है, तो बी एल एल बी का 546 CUT OFF गई है एंड उसके बाद 544 गई है जनरल कैटेगरी का। तो ये कई CUT OFF यहाँ पर हैं, आप देख सकते हो कि 532 तक है। एंड उसके बाद फिर ओबीसी का है 527 जो मिनिमम CUT OFF है, एंड एससी का जो है 178 है, एंड सॉरी जो बी एल एल बी का, हाँ एक सौ, तो एससी का जो बी एल एल बी का है वो 441 है एंड एससी का जो बी ए एफ डी का है वो एक सौ अठहत्तर दशमलव आठ छः है एंड एस टी का जो बी एल एल बी का मिनिमम CUT OFF गया है दो सौ सत्ताईस दशमलव तीन पाँच है, ठीक है। तो ये ऑफिशियल CUT OFF थी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का, या फिर सर्च करिए improve study math 2 और ज्वाइन हो जाइए। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।